नमश्कार दोस्तों इस पर्टिकुलर सेशन में मैं बात करने वाला हूँ कैसे आप सीवीटी दोजार चौबीस के लिए जो अन्तिम पैतालीज दिन बचे हैं उनका सही तरीके से उट्रिलाइज़ेशन करेंगे और अपनी ड्रीम्ड जो आपने युनिविश्टी ड्रीम की थी कि हाँ मैं इस युनिविश्टी में जाना चाता हूँ इस कॉलेज में जाना चाता हूँ उसमें जा पाएंगे तो मेरा नाम है आदिति तिवारी और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ इंडियाज लीडिंग प्लेटफॉर्म इन एजूकेशन अड़्डा 24-7 पर हाल फिलाल में कई सारे बच्चों के मेरे पास मेल्स आये वाट्स अप मैस्जेस आये कि आप मुझे बता दीजिए कि क्या स्ट्रेटजी फॉलो करें किंचियों को हम नोट करके रख लें कि हमारा जो आगे आने वाला पेपर उसको अच्छा करें कई सारे बच्चों ने यो बहुत important है लास तक देखेगा और यह अगर आप strategy follow करने लेते हैं तो I can assure you कि आप for sure बिटा अच्छे marks लाने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं तो शुरू करने से पहले आप एक बार जरा reality चेक लीजे कि भी यह 2023 के CVT में और 2024 के CVT में क्या खास अंतर है उससे आपको मातर दो लाग बच्चे थे जो अपनी मन पसंदीदा seats पापाए थे मन पसंद college पापाए थे अपनी डिजाइड university डिजाइड college पापाए थे यानि कि आप यह समझ लिजे 14 लाग में कर दो लाग हटा दिये दो लाग और चलिए चोड़ देते हैं तो लगभग 10 लाग बच् लिज्टर करने वाले इस बार क्योंकि यूथ में अब इसको लेकर रहे कि काफी ज़्यादा क्रेज बढ़ गया है सब स्यूटी के माध्यम से यह college में जाना चाहते हैं डियू में जाना चाहते हैं बाबाराव भीम ब्राव बेटकर में जाना चाहते हैं लग अच्छी सची तैयारी करनी पड़ेगी और उस तैयारी को करने के लिए आपके targets clear होने चाहिए आपको अपना road map पता होना चाहिए कि आखिरकार हम क्या करके किस target को हम set कर लें अपने लिए इस subject में कि हम इस number को अगर cross कर देते हैं तो हम for sure पाप आएंगे सबसे पहले आपके दिमाब में उपर ही आप बात करिए इवन अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरी जितने भी बच्चे हैं बड़ी बात से तौबा लेकिन इस बार वो सारे के सारे 200 में से 200 लाने वाले 100% लाने वाले और मैं जानता हूं तुम भी मेरे आदित भीया के student हो तुम भी कम नहीं आएंगे पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री एकॉनमिक्स और जियोग्राफी वाले बच्चे उनको तो 190 की उपर स्कॉर करने की कोशिस करनी है क्योंकि अगर आप करना चाते हैं बी ओनर से पॉलिटिकल साइंस बेन और इन क्या बोलते हिस्ट्री आपको अगर करना है अब प्रोग्राम मैं से होती होई गुजडेगी पंदरा बीस मार्च से पंदरा प्रेल पंदरा प्रेल से फ़स्ट में फिफ्टियत में इना पंदरा मही तक अब यह जो तीन फेज हैं आपके उन में से आपको पहला और दूसरा फेज बहूत इंपॉर्टें है उसमें मास्रोक काम करेगा तो सबसे पहले हम phase 1 की बात करते हैं जो हमारा शुरू होगा 28 मार्च से और खत्म होगा 15 अप्रेल तक हमें पता होने चाहिए हमारे पास क्या resources होने चाहिए तैयारी करने के लिए और हमारी क्या priority होनी चाहिए भले बोर्स एक्जाम चल रहे हो भले अभी कोई दो तीन एक्जाम बचना हो पर तब भी आपको दो चीयों पर खासा ध्यान देना है इस फर्स्ट फेज में जो कि है 15 अप्रेल से वो English नहीं पूछे जाने वाली उससे बहुत ही कम topic आई लेटर राइटिंग आ जाएगा है आपसे वो पूछ लेगा या application पूछ लेगा UP board वाले बच्चों से narration पूछ लेगा बाकी सारी चीजे अलग होने वाली grammar अलग होने वाली है यह वो grammar होगी जो competitive exam में आपको बैठन होता है जब आप वो paper देते हूं वही level का paper आपको यहां मिलने वाला है paper बहुत कठी नहीं होगा पर variety बहुत सारी होगी topics बहुत सारे होगी जने cover करने के लिए time चाहिए और यह बिल्कुल नया होने वाला है plus GT अगर आप में से वो बच्चे भी है जो GT को opt कर रहे है तो उन साथ कर देना है सौल करना chapter wise practice mcqs किन चीज़ों के बहुत करना है प्लस आपको chapter wise अभी मैंने second phase में एंटर करने के लाइक बन जाएंगे और आपको इस first phase से होकर कि जरूर निकलना है आप इस first phase को बिल्कुल भी नकार नहीं सकते के लिए आपके पास resources क्या होने चाहिए आपके पास होना चाहिए chapter wise mcqs प्लस आपके पास होने चाहिए notes of deleted chapters क्यूंकि कि आपके class 12 में जो chapters नहीं पढ़ाए गए सीवीटी में वो चैप्टरस भी आएंगे और उससे भी अच्छा कासा पार्ट आएगा आप उससे भी अच्छे कासे नंबर का पेपर आएगा तो आपको उन chapters के भी विए notes चाहिए होंगे प्लस अब हम बात करने वाले हमारे phase 2 की जो स्टार्ट होगा फिफ्टी एथ 15 अपरिल से फर्स्ट में तक यह बहुत ही जाने कितने बच्चे 100 परसेंटाइल आपके दिखा दें सिर्फ कंसिस्टेंटी एक ऐसी प्रॉब्लम में जो बच्चे नहीं दिखा पाते तो आपको ध्यान क्या रखना है आपको शौट नोट्स रिविजन पर बहुत जाता ध्यान देना है आपको शौट नोट्स बना ल हाईब्रेड बोड में क्योंकि कई सारे ऐसे भी सब्जेक्टि होंगे कई सारे ऐसे डोमें सफ़ी लेंगविच के पेपर होंगे जिनको आपको पयनेंट पेपर मोड में देना पड़ेगी और अशिक्यार जाकर होई याप उसके सब्सक्राइब करें करें कोई और उसके माद्यम से आप कुशन लगाए था कि आप उससे हैंडी हो जाए आप पैनिक ना करें अब आपको यहां के लिए क्या रिसोर्स चाहिए जो आपका फेस्टू है उसके आपके पास एक्जाम पैटरन बेस मॉक्टेस्ट होने चाहिए क् मार्केट में लेकिन यह कौन सा रेलिवेंट है कौन सा ऐसा मॉक्टेस्ट है जो पेपर की लिहाद से सही है क्योंकि कोई भी मना अपना मापदंड अलग है प्लस आपके पास पीवाई क्यू जोने चाहिए पिरिवियस एर पेपर जिनके पास यह चीजह है वह फेस्टू को पूरी तरीकिस कंप्लीट कर सकते हैं अब फेस्ट्री मैं आपको लास्ट में बताऊंगा जो हमारा मास्टर श्रोक होने वाला है पहले अगर आप लोगों ने अभी तक जुनून प्लस में इंरोल नहीं किया है तो आप लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं अगर आप आ जुनूर प्लस में जुर जाते हैं मेरे साफ जुर जाते हैं हमारी टीम के साफ जूर जाते हैं चाहे वो साइंस हो वो सैंस हो गया Ri這裡 Lum आपको expert faculties मिलेंगे और exam pattern based preparation मिलेंगी exam pattern based PYP's भी मिलेंगे और mocks भी मिलेंगे किसमें जुनून प्लस में और अगर आपको इसमें enroll करना है तो आपको ध्यान क्या रखना है आपको ध्यान रखना है ये code S743 ये क्यों बता रहूं इसलिए बता रहूं क्योंकि limited time offer है बेटा अगले तीन दिन के लिए कितने दिन के लिए अगले तीन दिन के लिए आपको इस code S743 पर मिलने वाला है maximum discount चाहे आप science background के हों चाहे आप commerce background के हों चाहे आप humanities domain के हों आप किसी भी domain के क्यों ना हो अगर आप code use करते है S743 इसकी अभी screenshot ले लीजे कोई भी course लेना है कोई भ और तीन दिन के लिए maximum discount आपको मिलने वाला है on code S743 और यह चुरून प्लस मेट आपके लिए life changing होगा प्लीज आप इसमें enroll कीजे consistency बनाएए और आप में से कई सारे बच्चे जो मुझे पूछते किस तरीके साम इन्रोल करेंगे तो भी मैं आपको दिखा दिता हूँ आप आप जाएंगे school k12 पर school k12 में जाने के बाद आप जाएंगे cbsc board class 12 पर आप यह गये आपने हापर क्या view all अब आप देख सकते हैं बेटा जुनून बैच यह है यह जुनून बैच यहीं पर अभी जुनून टू पॉइंट ओ सारी जुनून प्लस भी आ जाएगा जिसके मा आप बाइन आप पर जाएंगे आपने आप पर कोड लगाया एस 743 जैसे आपने कोड लगाया एस 743 आप देखिए वह आपको मिल गया maximum discount जो चीज 3500 की थी वह आपको मिल रही मात 2904 की हाला कि आपको इस बात का ध्यान रखना है जब जून प्लस आएगा जब जून प्लस था अब जुनून है तो आप लोग प्लीज इसमें इंड्रोल करिए और हमारे साथ इस मुहीम में जोड़िए और अपने आपको सबल बनाई और अपनी ड्रीम उनसी तक पहुचिए कोड यूज करेंगे एस 743 कोई भी समस्या परिशानी आती है कॉमेंट सेक्शन में